नवस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूटीूब चैनल पर, आज मैं बात करूँगा वेड़ गेन के बारे में, कि वेड़ गेनर क्या है, वेड़ गेनर कैसे करें, और वेड़ गेनर लेने के क्या नुक्सान और क्या फाइदे हैं. पहले हम यह समझ लेते हैं, वेट गेनर क्या होता है, वेट गेनर जो दुबले पतले लोग होते हैं, उनका गजन बढ़ाने के लिए एक complete source होता है, उसी को हम वेट गेनर बोलते हैं, जो हम बोजन करते हैं, वो बोजन की quality के उपर निर्भर करता है कि हमें कितनी केलोरी मिलट वेट गेनर नहीं होता है, वेट गेनर का काम होता है, हमारी जो केलोरी है, उसको इंप्रोव करता है, जो बोजन हम करते हैं, उससे हमें अगर 400 से 600 केलोरी मिलटी है, तो वेट गेनर से हमें 1200 से 1500 केलोरी मिलटी है, तो यह हमारी वेट गेनर की importance को बढ़ा देता है, और हमार वेट गेनर लेने के फाइबे के साथ सा नुकसान भी है, नुकसान इसकी यह है कि वेट गेनर आपकी केल वेट को बढ़ाता है, आपकी मसल्स को नहीं मनाता है, वेट गेनर लेने के बाद जब आपको 1000 से 1200 केलोरी मिलती है, तो उसको आपको बर्ण भी करनी पड़ती है, अग और आपकी टमी निकलेगी और इसके अलावा जो आपकी मसल से वह सच तरीके से नहीं बन पाएगी और एक तरीके से बोल दे तो एक्स्टा जो फेड होता है वह आपकी बोडी में जमा होने लग जाएगा तो दोस्तों जब आप वेड गेनर लेते हो तो उसकी केलोरी के अकोडिंग आपको केलोरी बढ़न भी करनी चाहिए ताकि आपकी मसल स्ट्रोंग बने और वेड गेन सप्लेमेंट आपको प्रोपेशनल ट्रेनर से ही लेने चाहिए क्योंकि आज की तारिक में मार्केट में पैसे कमाने की होड में लोगबाग सरीर से भी कापी खिलवाट कर रहे हैं तो अपनी हेल्थ का ख्याल रखे और हो सके तो जितना हो सके नेचुरल डाइट पे आप ध्यान दे वेड गेनर में जितनी केलोरी इंपूर्ट होती है जो आपकी सरीर को चाहिए वही केलोरी आप नेचुरल तरीके से भी ले सकते हैं क्योंकि नेचुरल तरीके में जो भी परदाद आप लेंगे उससे आपको कोई साइडवेप नहीं होगा सबसे बड़ी बात उसमें कोई मिठा पन जो यू कह सके है अपन जिसमें मिठा परदान होता है जो सक्रा होती है वह हमें नेचुरल तरीके से प्राप्त होती है और इसके अलावा हमारी बोडी में कोई साइट नहीं होता है, हमारी मसल सही तरीके से इंप्रूव होती है, इसलिए जितना हो सके आप नैचुरल डाइट पे फोकस करें और वेट गेन करने के लिए आप बनाना खाए, आप दही खाए, ऐसी चीजे अपनी लाइप स्टाइल म में आप इंक्लूड करिए जिसमें केलोरी का हाई प्रोटेशन ज्यादा हो, जो आपके वेट को पुटोर करने में मदद करें, बागी हो सके तो बाहर के सप्लिमेंट से आप बचे,